नमस्कार, evening news में आपका स्वागत है। आइए दिन भर के मुख्य खबर पर नजर डालते हैं। Rrb ntpc जल्द जारी करने वाला है result. Rrb NTPC CBT one result 2021 की घोषणा कर सकता है। विशेषज्ञों की माने तो यह परिणाम सितंबर माह में ही आने की उम्मीद है। गौरतलब है कि इस संबंध में आंसर की पिछले महीने अगस्त में जारी किया चुकी है। ऐसे में परिणाम को लेकर चर्चा जोरों पर है। जिन उम्मीदवारों ने Rrb NTPC CBT one में भाग लिया था, वे आरआरबी ऑफिशियल वेबसाइट पर नज़र बनाए रखें। झारखंड में कराई जाएगी जेपीएससी की तैयारी। बिहार की तर्ज पर झारखंड में जेपीएससी की तैयारी कराई जाएगी। बता दें, झारखंड की राजधानी रांची स्थित हज हाउस में तीन अक्टूबर से जेपीएससी क्लास की तैयारी शुरू कराई जाएगी। बता दें, झारखंड के अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री हफीजुल हसन ने कहा कि मुसलमानों को अपनी तरक्की का मार्ग खुद खोजना होगा। उन्हें अपने बच्चों को दीनी तालीम के साथ साथ दुनियावादी तालीम से भी रूबरू कराना होगा। यदि हम समय के अनुसार नहीं चलेंगे तो काफ़ी पिछड़ जाएंगे। झारखंड में भारी बारिश। झारखंड में एक बार फिर भारी बारिश के आसार हैं। बता दें, म्यांमार में चक्रवात बन रहा है। इसका असर 25 और 26 सितंबर को झारखंड में पड़ सकता है। वहीं अगले 24 घंटे में इसके बंगाल की खाड़ी में सक्रिय होने की उम्मीद है। इससे 25 और 26 सितंबर को भारी बारिश हो सकती है। मौसम केंद्र के अनुसार गुरुवार को और अधिक बारिश हो सकती है। बता दें, रांची समेत कई जिलों में बारिश के साथ वज्रपात की भी आशंका है। निजी स्कूल में आयोजित करवा रहे ऑफलाइन परीक्षा। राज्य सरकार के आदेश के बाद भी राजधानी के कई निजी स्कूल ऑफलाइन परीक्षा ले रहे हैं। बता दें, राज्य में पिछले माह कक्षा नौ से बारहवीं तक के ऑफलाइन कक्षाएं शुरू हुई है। सितंबर में अधिकतर स्कूलों में अर्धवार्षिक परीक्षा शुरू हुई। कुछ स्कूलों में जहां बच्चों के इच्छा अनुरूप ऑनलाइन व ऑफलाइन दोनों परीक्षा का विकल्प दिया, वहीं कुछ स्कूलों ने ऑफलाइन परीक्षा को अनिवार्य बना दिया। बता दें, कुछ स्कूलों के खिलाफ जिला प्रशासन को शिकायत भी की गई, जिसके बाद बुधवार को कुछ स्कूलों ने आगे ऑनलाइन परीक्षा लेने की बात कही है। कल से शुरू होगी छठी से आठवीं की कक्षाएं। झारखंड के सरकारी विद्यालयों में कल शुक्रवार 24 सितंबर से छठी से आठवीं तक की कक्षाएं शुरू होगी। इससे पहले स्कूलों की साफ सफाई, सैनिटाइजेशन व अन्य आवश्यक प्रक्रिया पूरी करने का निर्देश दिया गया है। बता दें, अखिल झारखंड प्राथमिक शिक्षक संघ के प्रदेश महासचिव राममूर्ति ठाकुर व प्रदेश प्रवक्ता नसीम अहमद ने कहा है कि स्कूलों के विकास कोष में एक भी रुपया नहीं है। झारखंड शिक्षा परियोजना के निर्देश के अनुरूप स्कूलों द्वारा राशि वापस कर दी गई है। ऐसे में स्कूलों की सफाई, सैनिटाइजेशन के लिए राशि नहीं है। राशि के अभाव में स्कूलों को परेशानी हो रही है।
झारखंड में कोरोना से हुई मौत का आंकड़ा जारी। झारखंड सरकार की कोरोना बुलेटिन के अनुसार राज्य में कोरोना से अब तक इक्यावन सौ तैंतीस लोगों की मौत हो चुकी है। सरकार प्रतिदिन कोरोना बुलेटिन जारी करती है, जिसमें मौत का आंकड़ा भी रहता है। बता दें, अब तक रांची में सर्वाधिक पंद्रह सौ पचासी व पूर्वी सिंहभूम में एक हज़ार तैंतालीस कोरोना मरीजों की मौत हो चुकी है। इसमें पहली व दूसरी लहर का आंकड़ा शामिल है। केंद्र सरकार की घोषणा के बाद राज्य के सभी इक्यावन सौ तैंतीस लोगों के परिजन मुआवजा पाने के हकदार हो गए हैं। झारखंड में मिल्क बैंक का रांची से होगी शुरुआत। झारखंड में मां के दूध से वंचित नवजात को मिल्क बैंक के माध्यम से दूध उपलब्ध कराया जाएगा। मिल्क बैंक में माताएं अपना दूध दूसरे बच्चों को जीवन देने के लिए दान करेंगी। स्वास्थ्य विभाग द्वारा इस संबंध में प्रस्ताव तैयार कर लिया गया है। बता दें, पायलट प्रोजेक्ट के तहत रांची जिला से इसकी शुरुआत की जाएगी। दान में मिले माताओं के दूध को संग्रहित करने के लिए मिल्क बैंक में विशेष व्यवस्था की जाएगी। दूध से वंचित माताएं स्त्री रोग विशेषज्ञों के परामर्श के आधार पर दूध ले पाएंगी। गुमला में जंगली हाथियों ने मचाया उत्पात। गुमला के चैनपुर प्रखंड में तीन हाथी उत्पात मचा रहे हैं। बता दें, जिससे लोगों में दहशत है। कई घरों को हाथियों ने ध्वस्त कर दिया है, वहीं धान की फसल को भी रौंद दिया है। घर गिरने से बर्तन व अन्य सामान बर्बाद हो गए हैं। बता दें, अभी भी हाथी चैनपुर प्रखंड के गांवों में घूम रहे हैं, जिससे लोगों में दहशत है। कोडरमा में लाठी डंडे व तीर धनुष से वन विभाग की टीम पर हमला। झारखंड के कोडरमा जिले में अवैध माइका खनन को रोकने के लिए छापेमारी करने गई वन विभाग की टीम पर बुधवार को हमला किया गया। माफियाओं के इशारे पर हुए हमले में आधा दर्जन वन कर्मी घायल हो गए हैं। बता दें, सभी का इलाज सदर अस्पताल में किया जा रहा है। इस घटना को लेकर वन विभाग की ओर से मनोज मोदी व सौ अज्ञात लोगों के खिलाफ मामला दर्ज किया गया है। बता दें, अधिकारियों ने कहा कि छापेमारी अभियान जारी रहेगा। पंचायत सचिव नियुक्ति मामले में दस दिनों के अंदर निर्णय। ग्यारह गैर अनुसूचित जिलों में सभी शिक्षक व पंचायत सचिव की नियुक्ति में शामिल होने वाले अभ्यर्थियों के लिए राहत भरी खबर है। बता दें, इस मामले में हाई कोर्ट में सुनवाई के दौरान महाधिवक्ता ने अदालत को बताया कि दस दिनों के अंदर सरकार इस पर नीतिगत निर्णय लेगी। इस पर अदालत ने मामले की अगली सुनवाई आठ अक्टूबर को निर्धारित की है। इससे पहले सरकार को अपने निर्णय से कोर्ट को अवगत कराना है। बता दें, नियोजन नीति को असंवैधानिक घोषित करने के बाद से अनुसूचित और गैर अनुसूचित जिलों में होने वाली नियुक्तियों पर रोक लग गई थी।
भाजपा नेता के हत्यारों की गिरफ्तारी की मांग को लेकर ओरमांझी में सड़क जाम। भारतीय जनता पार्टी एसटी मोर्चा के रांची जिला अध्यक्ष जीतराम मुंडा के शव को पोस्टमार्टम के बाद रिम्स से ओरमांझी ले जाया गया। शव पहुंचते ही भाजपा नेताओं ने एनएच तैंतीस रांची पटना मुख्य मार्ग को जाम कर दिया है। बता दें, कार्यकर्ता हत्यारों की जल्द गिरफ्तारी की मांग कर रहे हैं, साथ ही राज्य सरकार के खिलाफ नारे लगा रहे हैं। शव को आज सुबह ही पोस्टमार्टम के लिए रिम्स लाया गया था। सीनियर नेशनल कराटे चैंपियनशिप में हिस्सा लेंगे खूंटी के सात खिलाड़ी। खूंटी जिले के सात कराटेदार चार व पाँच अक्टूबर को देहरादून में आयोजित सीनियर नेशनल कराटे चैंपियनशिप में हिस्सा लेंगे। सभी सातों खिलाड़ी sport karate association of Jharkhand की ओर से रामगढ़ में आयोजित राज्य सीनियर कराटे चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल हासिल कर चुके हैं। बता दें, खूंटी जिला कराटे एसोसिएशन के अध्यक्ष सह प्रशिक्षक हेजाज असदक ने बताया कि खूंटी जिले के कराटे खिलाड़ी अब सीनियर नेशनल कराटे चैंपियनशिप में अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन करेंगे। नेशनल खेलने वाले में चार खिलाड़ी व्यक्तिगत व तीन खिलाड़ी टीम प्रतिस्पर्धा में अपनी प्रतिभा दिखाएंगे। आदिवासी जमीन की हेराफेरी करने वालों की अब खैर नहीं। झारखंड में आदिवासी जमीन की हेराफेरी करने वालों पर सरकार की नज़र है। बता दें, विधानसभा की विशेष कमेटी ऐसे मामले की जांच करेगी। विधानसभा के मानसून सत्र में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने इसका ऐलान किया था। विधानसभा की विशेष कमेटी से जांच करने की बात कही थी। बता दें, राज्य में बड़े पैमाने पर कानून का उल्लंघन कर आदिवासी जमीन की खरीद फरोख्त की शिकायत मिल रही है। मामले की जांच को लेकर विधानसभा की विशेष समिति का गठन हो गया है। समिति के सभापति स्टीफन मरांडी होंगे। धनबाद के जज उत्तम आनंद के मामले में सीबीआई ने झारखंड उच्च न्यायालय को बताया कि ऑटो ड्राइवर ने जानबूझकर जज को टक्कर मारी थी। सुनवाई के दौरान सीबीआई के ज्वाइंट डायरेक्टर ने कहा कि सीबीआई हर एंगल पर जांच करेगी, जांच जारी है और कोई भी एंगल नहीं छोड़ा जाएगा। इसके बाद कोर्ट ने अगले सप्ताह प्रगति रिपोर्ट पेश करने का निर्देश दिया है। बता दें, एजेंसी ने कहा कि विश्लेषण और अपराध स्थल के री-एक्सट्रैक्शन, सीसीटीवी फुटेज की जांच और उपलब्धता फोरेंसिक सबूतों से पता चलता है कि उत्तम आनंद की जानबूझकर दो लोगों ने निशाना बनाकर हत्या कर दी। झारखंड सीनियर महिला हॉकी टीम का विशेष प्रशिक्षण शिविर 25 से। उत्तर प्रदेश में आयोजित ग्यारहवीं महिला हॉकी चैंपियनशिप के लिए हॉकी झारखंड के चयनित 31 खिलाड़ियों का विशेष प्रशिक्षण शिविर 25 सितंबर से सिमडेगा में शुरू होगा। बता दें, कैंप के लिए चयनित सभी खिलाड़ी हॉकी स्टेडियम के अध्यक्ष मनोज कोनबेगी को रिपोर्ट करेंगे। इस सभी खिलाड़ियों को अंतर्राष्ट्रीय हॉकी खिलाड़ी बिगन सोय के द्वारा विशेष प्रशिक्षण दिया जाएगा।
धनबाद पॉलिटेक्निक में बहाली। राजकीय पॉलिटेक्निक धनबाद में जल्द ही अंशकालीन व्याख्याताओं की बहाली होगी। उच्च व तकनीकी शिक्षा विभाग की ओर से राजकीय पॉलिटेक्निक धनबाद में व्याख्याताओं के चयन के लिए आवेदन आमंत्रित किया गया है। बता दें, 9 अक्टूबर शाम पाँच बजे तक अर्हता रखने वाले उम्मीदवार अपना बायोडाटा ईमेल कर सकते हैं। इसके अलावा स्पीड पोस्ट, रजिस्टर्ड पोस्ट और स्वयं उपस्थित होकर भी आवेदन पत्र जमा करने की सुविधा दी गई है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों से शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.